Hello guys welcome to the channel. So आज हम ट्रेनिंग के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो जो इन्फोसिस की ट्रेनिंग होती है वो ऑफलाइन होगी कि ऑनलाइन होगी, और इसी के साथ साथ हम ट्रेनिंग के बारे में कुछ डिटेल्स डिस्कस करेंगे। सो जिन लोगों की भी ज्वाइनिंग अभी इन्फोसिस में होने वाली है और वो सितंबर में होने वाली है, तो ये वीडियो उनके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा और ऑफर लेटर आएगा तो उसमें वर्चुअल ऑनबोर्डिंग एंड ट्रेनिंग का आपको मेल आएगा। वर्चुअल ऑनबोर्डिंग का मतलब ये है कि जो आपको ऑनबोर्ड किया जाएगा वो वर्चुअली किया जाएगा, मतलब ऑनलाइन किया जाएगा। इसका मतलब यह है कि जो भी आपको डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड रहेंगे वो ऑनलाइन ही अपलोड करने हैं, जैसे कि सर्विस एग्रीमेंट, टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, कॉलेज की मार्कशीट। तो ये सब जो भी है आपको ऑनलाइन ही अपलोड करना पड़ेगा लॉन्च पैड पे। नेक्स्ट बात करते हैं आपकी ट्रेनिंग के बारे में। तो आपकी ट्रेनिंग ऑफलाइन होगी या ऑनलाइन होगी? सबसे पहले आपकी जो ट्रेनिंग है वो एक जेनरिक ट्रेनिंग होगी और एक स्ट्रीम ट्रेनिंग होगी। तो जो जेनरिक ट्रेनिंग में है वो जावा और डीबीएमएस पढ़ाया जाता है, और जब भी आपको जावा पढ़ाया जाएगा और डीबीएमएस पढ़ाया जाएगा तो इनका एक टेस्ट लिया जाएगा, और वो टेस्ट होता है एफ ए वन और एफ ए टू। तो जब भी आपको जावा के बाद ये टेस्ट देना होगा और आपको इस टेस्ट को क्वालिफाई करना होगा। सेम जब आपकी स्ट्रीम ट्रेनिंग होगी जेनरिक ट्रेनिंग के बाद, तब भी आपका टेस्ट लिया जाएगा और इसको आपको क्वालिफाई करना होगा। सो, अभी हम बात करते हैं ट्रेनिंग के बारे में। सो, जो रिसेंटली जिन लोगों का भी प्लेसमेंट हुआ है इन्फोसिस में, जैसे कि जो लोग अप्रैल में ज्वाइन किए थे, तो उनके साथ ये हुआ था कि उनकी जो एक मंथ की ट्रेनिंग है वो ऑनलाइन ही हुई थी। मतलब इसका मतलब ये है कि जो आप उनकी जेनरिक ट्रेनिंग थी वो ऑनलाइन ही थी। तो उनने जेनरिक ट्रेनिंग है वो घर से ही करी थी, और फिर उनको एक मेल आया था इन्फोसिस की तरफ से और उनको मैसूर कैंपस बुलाया गया था। तो एक महीने की ऑनलाइन ट्रेनिंग के बाद उनको ऑफलाइन मेल आया था इन्फोसिस की तरफ से, जिसमें उनको मैसूर कैंपस बुलाया गया था। सो जो उनकी स्ट्रीम ट्रेनिंग है, जेनरिक ट्रेनिंग तो उनको घर से ही कर ली थी, और जो स्ट्रीम ट्रेनिंग है उसके लिए उनको बुलाया गया था मैसूर कैंपस। तो जो स्ट्रीम ट्रेनिंग की जो ड्यूरेशन रहती है वो तीस से चालीस दिन की रहती है, और अगर आप इस स्ट्रीम ट्रेनिंग में फेल हो जाएं तो आपको सेकंड अटैम्प्ट भी मिलेगा और थर्ड अटैम्प्ट भी मिलेगा। सो अगर आप स्ट्रीम ट्रेनिंग फर्स्ट टाइम में पास नहीं कर पाए सो आपको सेकंड अटैम्प्ट मिलेगा और उसके बाद आपको थर्ड अटैम्प्ट मिलेगा। तो इससे ये हो सकता है कि जो आपका टाइम है वहाँ मैसूर कैंपस में वो बढ़ जाए। और जो स्ट्रीम ट्रेनिंग में आपको परसेंटेज क्राइटेरिया है पास होने का सिक्सटी फाइव प्लस है। फाइनली बात करते हैं ऑनलाइन और ऑफलाइन। सो इसका आंसर ये रहेगा कि आपकी जो ट्रेनिंग होने वाली है, जो अभी आप ज्वाइन करने वाले हैं, जो भी लोग हैं, सो उनकी जो ट्रेनिंग है वो ऑनलाइन भी हो सकती है और ऑफलाइन भी हो सकती है। तो सबसे पहले तो आपकी ऑनबोर्डिंग होगी, वर्चुअल ऑनबोर्डिंग, जिसमें आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने पड़ेंगे, और ये हो सकता है कि जो आपकी जेनरिक ट्रेनिंग है वो घर से ही करनी पड़े, और इन्फोसिस फिर आपको मेल भेज सकता है स्ट्रीम ट्रेनिंग के लिए और आपको मैसूर कैंपस बुला सकता है। पर ये कंपलसरी नहीं है कि आपको इन्फोसिस हंड्रेड परसेंट बुलाएगा ही स्ट्रीम ट्रेनिंग के लिए। और जो टोटल ड्यूरेशन रहेगा आपकी ट्रेनिंग का वो लगभग दो से तीन मंथ में आपकी ट्रेनिंग खत्म हो जाएगी। और मेरा ये ओपिनियन रहेगा कि अगर आपका इन्फोसिस में सिलेक्शन हो गया है और आपकी ट्रेनिंग होने वाली है, तो जो भी ट्रेनिंग में पढ़ाया जाएगा जैसे जावा या डी बी एम एस, सो आप इन टॉपिक्स की पहले से ही प्रिपरेशन करना चालू कर दें, क्योंकि जब ट्रेनिंग चालू होगी सब कुछ हेक्टिक हो जाएगा, तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा प्रिपरेशन करने के लिए, एग्जाम देने के लिए। तो ये बेटर होगा कि आप पहले से ही प्रिपरेशन चालू कर दें और जो एग्जाम है उसको क्लियर कर लें एक ही बार में। Okay guys, that's it for today.